आज मैं बनाने वाली हूँ आलू की सूखी चटपटी सब्जी, जिसे बड़ों से लेकर बच्चों तक काफ़ी पसंद करते हैं। और बच्चों के लंच के लिए तो ये सबसे अच्छी recipe है आलू की। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी recipe थोड़ी सी भी अच्छी लगे ना तो जाते जाते एक लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि हमें आपकी लाइक का काफ़ी इंतज़ार होता है। तो यहाँ पर मैंने लिया है चार उबले हुए आलू और इसे इस तरह से काट लिया है। उसके बाद मैंने लिया है एक रफली चॉप किया हुआ प्याज, एक रफली चॉप किया हुआ टमाटर और मसालों में मैंने लिया है आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच मीट मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा से कम काली मिर्च और एक चम्मच लहसुन का पेस्ट। अब मैंने यहाँ कढ़ाई में डाला है सरसों का तेल। जैसे ही तेल गर्म हुआ, हमें डाल देना है कटा हुआ प्याज। अब प्याज को हमें अच्छा कलर आने तक भूनना है और जैसे ही प्याज गुलाबी हो गया, हमें डाल देना है उबला हुआ आलू और इसी भी हमें पाँच मिनट तक भूनना है। पाँच मिनट भूनने के बाद अब मैं डाल रही हूँ कटा हुआ टमाटर, लहसुन का पेस्ट और सारे मसाले और स्वादानुसार नमक। इसे हम थोड़ी देर भून लेना है ताकि हमारा मसाला अच्छी तरह से भून जाए और टमाटर भी गल जाए। तो देखिए कितने आसान तरीके से हमारी आलू की सूखी चटपटी सब्जी रेडी हो गई है और ये काफ़ी स्वादिष्ट भी लगता है।